Hello friends, good morning to all of you. आज है 7 जनवरी और 7 जनवरी के सारे top current affairs हम लोग देखने वाले हैं, विथ मैप देखेंगे और 200 से 300 अलग से जीएस के फैक्ट्स देखेंगे, रिवीजन करेंगे, जो कि आपके आगामी किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। 1 से 7 जनवरी का जो भी क्यूमुलेटिव या एक साथ जो भी current affairs होगा उसको मैं आज शाम में 3 बजे रिले करूंगा। प्लीज़ बी श्योर कि आप उसे लाइव देखें। सुबह का current affairs जो है 7 बजे सुबह में आता है ONEDAYEXAMPOINT पे। ठीक है, ONEDAYEXAMPOINT का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे सब्सक्राइब कर लें और 7 बजे जरूर लाइव देखें। पहला क्वेश्चन है, किसने टूरिज्म उद्योग के लिए, फर्स्ट क्वेश्चन इज, किसने टूरिज्म उद्योग के लिए इनसाइट टूल को लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इनसाइट टूल को लॉन्च किया जाएगा किस कंपनी के द्वारा? तो ये कंपनी है गूगल के द्वारा। ठीक है, गूगल कंपनी लॉन्च करेगी इनसाइट ऐप, इनसाइट टूल। कुछ दिन पहले बोलो ऐप भी लॉन्च किया गया था गूगल के द्वारा, जो कि बहुत न्यूज़ में छाया हुआ था। क्या नाम था उसका? बोलो। अब दोस्तों, आज के जो भी एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें गूगल, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, इन सब के फाउंडिंग ईयर के बारे में पूछा जाता है और दूसरा पूछा जाता है कि इसकी स्थापना किसने की थी। तो गूगल जो था इसकी स्थापना हुई थी 1998 में। कब हुई थी? 1998 में। फिर यूट्यूब की स्थापना हुई है 2005 में, फेसबुक की स्थापना हुई है 2004 में, और फेसबुक की स्थापना हुई है 2004 में, इंस्टाग्राम की स्थापना हुई है 2010 में। ठीक है, और ये रहा आपका जो आप सबसे ज़्यादा यूज़ करते होंगे वो है व्हाट्सएप, इसकी स्थापना हुई है 2009 में। अब देखिए, इसको याद करने का ट्रिक मैं बता देता हूँ। सबसे पहले क्या आया? तो सबसे पहले आया फेसबुक, जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। उसके बाद आया यूट्यूब, जो कि आप दूसरे नंबर पे यूज़ करते हैं। फिर आता है व्हाट्सएप, फिर आता है टेली, अ, इंस्टाग्राम। यही आपको समझना है। तो आप एक लिंक बना लो, सबसे पहले फेसबुक, फिर आता है यूट्यूब, यूट्यूब के बाद व्हाट्सएप, व्हाट्सएप के बाद इंस्टाग्राम। फिर इस लाइन में आपको याद करना है एप्पल की स्थापना 1976 में, ट्विटर की स्थापना 2006 में। ठीक है, तो 2004 में फेसबुक, 2006 में ट्विटर और 2010 में इंस्टाग्राम। 2009 में क्या है? तो 2009 में है व्हाट्सएप। फिर ये जो है माइक्रोसॉफ्ट, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी और माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर अभी भी हैं बिल गेट्स, जो कि टॉप अमीरों की सूची में हमेशा टॉप पे रहते हैं। आईबीएम आपको याद रखना चाहिए, आईबीएम की स्थापना हुई थी 1911 में।
दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने देश नायक दिवस मनाने की घोषणा की है? तो अगर आपको ये क्वेश्चन याद होगा तो आप खुद बता पाएंगे देश नायक किसे कहा जाता था, हीरो ऑफ द कंट्री ये कहा जाता था सुभाष चंद्र बोस को। तो देश नायक मनाया कहाँ जाएगा, सुभाष चंद्र बोस कहाँ के थे? तो वो थे कोलकाता या पश्चिम बंगाल, आप कह सकते हैं पश्चिम बंगाल से वो रिलेटेड थे। तो आपको ये ध्यान रखना है। पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, जिसका पुराना नाम है कलकत्ता, और भारत की पहली राजधानी जो थी वो कलकत्ता ही थी। 1911 में भारत की राजधानी को चेंज किया गया है, ठीक है। फिर बात करते हैं कि क्वेश्चन पूछा जाता है कलकत्ता शहर को किसने बसाया? तो ये राइट आंसर होगा जॉब चारनॉक, ठीक है। जॉब चारनॉक ने कोलकाता शहर को बसाया। जैसा कि मैं डेली अप, आपको जीएस रिवीजन कराता हूं, तो पश्चिम बंगाल की आज बात हो रही है, तो इसके साथ साथ ये रहा आपके सामने जितने भी पोर्ट हैं, एयरपोर्ट हैं, उनको पहले पोर्ट हम लोग देख लेते हैं। पश्चिम बंगाल में कोलकाता पोर्ट है और हल्दिया पोर्ट है, दो पोर्ट आपको याद रखना है। और कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट जो था उसका नाम बदल के कर दिया गया है, कौन सा पोर्ट ट्रस्ट बताइए? तो उसका नाम है doctor Shyama Prasad Mukherjee trust. One of the most important चीज़, यहाँ पे जो एयरपोर्ट है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है दमदम या सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट। तो ये हो जाएगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहाँ है? कोलकाता में। तो अब बात करते हैं इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो इंदिरा गांधी आपको पता है पालम भी इसे कहते हैं, ये है दिल्ली में। और फिर बात करते हैं छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये है मुंबई में। आ, मैंने आपको कहा था केरला में चार एयरपोर्ट हैं, पोर्ट तो है ही, बंदरगाह, तो चार जो हैं एयरपोर्ट कौन कौन से हैं केरल में? तो ये हो जाएगा तिरुवनंतपुरम एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, फिर दूसरा है कोझिकोड एयरपोर्ट, तीसरा है पठानमतिट्टा, क्या नाम है इसका? पठानमतिट्टा। उसके अगला है अगला है कोची। तो चार एयरपोर्ट हो गए कोची में, सॉरी केरल में। और कोची में क्या है? पोर्ट भी है, पोर्ट का नाम है कोची, जो कि वेम्बनाड लेक के किनारे है। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर बात करेंगे चेन्नई की, तो चेन्नई में मैंने पहले ही बताया, चेन्नई में किसका है? चेन्नई में पोर्ट तो है ही, तूतीकोरिन भी है और एन्नोर भी है, ये तीन याद रखना है। लेकिन चेन्नई पोर्ट का नाम है अन्ना या मीनाम्बकम, अन्ना या मीनाम्बकम ये एयरपोर्ट है। और चेन्नई पोर्ट है जिसको एक एन्नोर पोर्ट है, इसको कमराजर भी नाम से जानते हैं। तो पोर्ट और एयरपोर्ट में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये सब पोर्ट है, एयरपोर्ट का नाम मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले फैक्ट की तरफ। इससे पहले वीडियो को लाइक भी कर दें, जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स हो उसे आप नोट कर सकते हैं। इसकी PDF मैं टेलीग्राम पे आपको दे दूंगा और इस टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको कोई क्वेरीज हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं INSTAGRAM और फेसबुक के लिंक पर आप फॉलो भी कर सकते हैं। PDF में दिए गए लिंक पे भी आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट INSTAGRAM से कांटेक्ट कर सकते हैं। Central health ministry launched which app for corona vaccination? तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वैक्सीन के वैक्सीनेशन के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये ऐप है कोविन। कोविन ये ऐप है कोरोना वैक्सीनेशन के लिए। पंकज मिथल किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की शपथ लिए हैं? तो पंकज मिथल जो है chief justice of which high court? तो ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं पंकज मिथल। ठीक है, पंकज मिथल कहाँ के बने हैं? तो ये Jammu and Kashmir Ladakh high court के। तो अब आपको देखना है मैप में जम्मू कश्मीर लद्दाख ये जो है 31 अक्टूबर 2019 को दो भागों में बटा है। पहले ये एक स्टेट हुआ करता था, ठीक है, तो अब ये जम्मू एंड कश्मीर ये रीजन हुआ, लद्दाख ये रीजन हुआ। आपके एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ मैं, जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर जो है छोटा सा हिस्सा लगता है अफगानिस्तान से, एक सौ सैंतालीस किलोमीटर की बाउंड्री लगती है अफगानिस्तान से, लेकिन ये जो पार्ट है ये पीओके में है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कोई पूछे या ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है कि भारत का इंटरनेशनल बाउंड्री कौन सा है, तो आपको ये ध्यान रखना है। जम्मू कश्मीर के बारे में और क्या-क्या चीज़ें आपको याद रखनी है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों के हेड ऑफ द स्टेट, मतलब कि दोनों के एलजी कौन है, तो आर के माथुर जो हैं ये लद्दाख के हेड हैं और मनोज सिन्हा जो थे ये जम्मू कश्मीर के अभी एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाए गए थे। तो रिसेंट का अपॉइंटमेंट है, इसलिए आपको याद रखना है। और पिछले जो थे जम्मू कश्मीर के एलजी या लेफ्टिनेंट गवर्नर, उनका नाम था जी सी मुर्मू। तो जी सी मुर्मू हमारे नए क्या बनाए गए हैं, नए एक बहुत ही अच्छे पोस्ट पे अपॉइंट किए गए हैं G C Murmu. Let me check you all कि जी सी मुर्मू को भारत का क्या बनाया गया है। जो भी आपको याद है आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपका क्वालिटी चेक हो जाएगा, नॉलेज चेक हो जाएगा। 2021 के नेशनल मेट्रोलॉजिकल कॉन्क्लेव का उद्घाटन किसने किया? तो 2021 में नेशनल मेट्रोलॉजिकल कॉन्क्लेव है, इसका इनॉग्रेशन किया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने गर्भपात को वैध बनाने वाला एक बिल पारित किया है? तो ये देश है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की राजधानी कहाँ है? ब्यूनस आयर्स। ठीक है, ब्यूनस आयर्स, और पेसो यहाँ की करेंसी है। ठीक है, ये साउथ अमेरिकन कंट्री है।
कल हम लोगों ने नॉर्थ अमेरिका देखा था, आज हम लोग साउथ अमेरिका देखेंगे। तो ये है साउथ अमेरिका और ये आपको साउथ अमेरिका दिख रहा होगा, अर्जेंटीना यहाँ पे है सबसे नीचे। इसकी बाउंड्री लगती है चिली और चिली की राजधानी है सेंटियागो। आजकल के डिफरेंट एग्जाम्स में चाहे आप रेलवे दो या BPSC दो, किसी भी पब्लिक सर्विस कमीशन में जो इंटरनेशनल देश हैं जो न्यूज़ में रहते हैं उनके राज्य राजधानी पूछ लिए जाते हैं। तो याद रखिए इस साउथ अमेरिका से एक क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है कि कौन से देश जो हैं वो लैंड लॉक्ड हैं। तो ये हैं बोलीविया और पराग्वे, दोनों जो हैं ये लैंड लॉक्ड हैं। और उरुग्वे जो है, उरुग्वे ये सी साइड में है, अटलांटिक ओशियन के पास है। तो ये आपको ध्यान रखना है। सॉरी टू इमेज इरप्शन। ये हो गया। पेरू है, पेरू की राजधानी लीमा है। और ये हो गया ब्राज़ील, जिसकी राजधानी है ब्रासीलिया। ब्रिक्स कंट्री का आपने नाम सुना होगा, BRICS, B R I C S, जिसका इंडिया और चाइना भी मेंबर है। तो B for Brazil, R for Russia, I से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। यही ब्राज़ील है जिसकी राजधानी क्या है, ब्रासीलिया। ठीक है, अगला है अमेजन फॉरेस्ट, आपने नाम सुना होगा, यही ब्राज़ील में मैक्सिमम पार्ट में फैला हुआ है। वेनेजुएला है, वेनेजुएला की राजधानी है कराकस। फिर बात करेंगे हम कोलंबिया, जिसकी राजधानी है बगोटा। इक्वेडोर है, इक्वेडोर की राजधानी है क्विटो। तो फिलहाल के लिए आप इतना ही फैक्ट याद करिए, अगले किसी वीडियो में हम इसका फिजिकल, अ, के भी बारे में जानकारी ले लेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने किसानों की आय को दोगुना करने के लिए किसान कल्याण मिशन शुरू किया है? तो farmer welfare mission for doubling farmers income which state has launched. तो ये है उत्तर प्रदेश। तो ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, आनंदीबेन पटेल वहाँ की गवर्नर हैं। उत्तर प्रदेश में चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और उत्तर प्रदेश में ही, चलिए उत्तर प्रदेश से अब कुछ फैक्ट्स हैं जो कि रिसेंट में न्यूज़ में था तो आपको नोट करना चाहिए। Sanitisation on one call service, ये जो है अभी लॉन्च किया गया था उत्तर प्रदेश में। ठीक है, सैनिटाइजेशन ऑन कॉल सर्विस। फिर होता है स्पेशल फोर्स फोर्स फॉर, जो ये जस्टिस होते हैं, जुडिशियरी जो होती हैं उनके लिए स्पेशल फोर्स गठित करने वाला उत्तर प्रदेश पहला स्टेट है इंडिया में। ठीक है, अब बात करते हैं प्रवासी राहत मित्र के बारे में। इसको सबसे पहले लॉन्च किया था उत्तर प्रदेश में। अगर कोई पब्लिक प्रॉपर्टी लॉस करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और इसे इकोनॉमिक पेनल्टी भी लिया जाएगा। ये जो है ये कहाँ किया गया है?
उत्तर प्रदेश में ही ये प्रोविज़न किया गया है। कुशीनगर जो है इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने जा रहा है ये कुशीनगर में। भारत का पहला ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी बनने जा रहा है कुशीनगर में। और ये कुशीनगर में महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, मतलब इनकी मृत्यु जो है ये इसी कुशीनगर में हुई थी। ठीक है, महात्मा बुद्ध से रिलेटेड जो भी फैक्ट आपको याद है उसे रिवीजन करते रहिएगा, क्योंकि एग्जाम में पूछा गया है, बार बार पूछा भी जाएगा, क्योंकि बौद्ध धर्म और जैन धर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए इसी बात के साथ, बौद्ध धर्म की स्थापना आपको पता ही है, महात्मा बुद्ध ने की थी, और ये इनके पहले गुरु थे अलार कलाम, और इनके जो पहले शिष्य हुए हैं उनका नाम क्या था? महात्मा बुद्ध के प्रथम शिष्य। तो जो पांचों ब्राह्मण पहले इनको शिक्षा दे देने का काम करते थे, जिनसे वो असंतुष्ट हो गए थे, उन्हीं को इन्होंने सबसे पहला अपना शिक्षा दिया था सारनाथ में। ठीक है, शिक्षित जब ये हो गए थे, इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसके बाद। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, इंस्टाग्राम पर 25 करोड़ फॉलोअर्स पाने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो twenty fifth crore of follower on which person on Instagram, तो यह है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। और पिछले दिन मैंने इनके लिए एक विशेष ग्लोबल सॉकर अवार्ड का आयोजन जो किया गया था, इनको दिया गया है person of the year award. तो ये क्रिस्टियानो क्रिस्टियानो रोनाल्डो का नाम आपको याद रखना है। अगला है, किस बैंक ने बचत खाता खोलने के लिए वीडियो केवाईसी की सुविधा शुरू की है? तो वीडियो केवाईसी सुविधा शुरू किया गया है आईडीबीआई बैंक के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया है? आईडीबीआई बैंक के द्वारा वीडियो केवाईसी। इसी तरीके से मैंने कल ही बात की थी, व्हाट्सएप बैंकिंग की शुरुआत की गई है bank of Baroda, DOB sorry BOD, ठीक है, बीओबी होगा बैंक ऑफ बड़ौदा। अगला क्वेश्चन है, रामलिंगेश्वर पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो रामलिंगेश्वर पार्क है उड़ीसा में। उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक और वहाँ के गवर्नर हैं गणेशी लाल। उड़ीसा के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़, मो नाम से जो भी गवर्नमेंट स्कीम होगा उसको कौन हैंडल करेगा, कौन लॉन्च किया है, ये सब के सब किया गया है उड़ीसा सरकार के द्वारा, मो नाम से होना चाहिए। अगला है, उड़ीसा में गहीर माथा बीच है, क्या नाम है इसका? गहीर माथा, जहाँ पे olive ridley sea turtle, turtle मतलब कछुआ, जो ओलिव रिडली टर्टल होते हैं, कछुए होते हैं, उनके लिए ये फेमस है। ठीक है, उड़ीसा में लेक कौन सा है? चिल्का लेक है। भारत का सबसे खारे पानी का झील कौन है? चिल्का झील। उसके बाद दूसरे नंबर पे है पुलिकट लेक, जो कि है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, पुलिकट लेक कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। तो ये दोनों चीज़ याद रखनी चाहिए। वूलर लेक कहाँ है? तो ये है वुलर लेक जम्मू में है और डल लेक कश्मीर में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश की संसद ने Malala Yousafzai scholarship act pass किया है? तो मलाला यूसुफजई जो एक्ट है स्कॉलरशिप बेस्ड, तो ये पास किया है अमेरिका ने, और अमेरिका के अभी के प्रेसिडेंट बने हैं जो बाइडन और कमला हैरिस वहाँ की वाइस प्रेसिडेंट। किसने एलपीजी ग्राहकों के लिए मिस्ड कॉल की सुविधा स्टार्ट की है? Who launched missed call facility for LPG customers? तो his name is Dharmendra Pradhan, ये हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष चुने गए हैं Sanjay Kapoor. Please remind it और इसे याद कर लीजिए, संजय कपूर को ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का नया अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीसीटीवी निगरानी में दुनिया भर में कौन शीर्ष पर है? तो सीसीटीवी निगरानी में दुनिया भर में शीर्ष पर है चेन्नई। ठीक है, अभी अपने मैप में चेन्नई को देखा था, चेन्नई पोर्ट के बारे में भी बात की थी और मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये है भारत और ये हो गया तमिलनाडु, तमिलनाडु के एक सिरे पे है चेन्नई, तमिलनाडु की राजधानी भी है। ठीक है, फिर बात करेंगे तमिलनाडु के बाउंड्री, तो ये केरला से लगता है, कर्नाटका से लगता है और आंध्र प्रदेश से लगता है। ओके, चलिए तो अब आपके लिए आज जो है कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कमेंट करना है। पिछले दिन का है, ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स 2021 में टॉपर कौन है, जो भी राइट आंसर हो जरूर कमेंट करिए। साथ ही साथ कल का जो क्वेश्चन मैंने पूछा था उसका राइट आंसर होगा थॉमस मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट का उद्घाटन किस शहर में हुआ, तो ये इम्फाल में हुआ था जो कि मणिपुर की राजधानी है। और बहुत डिटेल में मैंने इसका भी आंसर पिछले दिन के current affairs में बनाया था, तो ढेर सारे जीके रिवीजन करने के लिए जरूर देखिए। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो जरूर करें। Thank you so much.